नमस्कार, ये आकाशवाणी पटना है। अब आप खालिद रशीद से प्रादेशिक समाचार सुनिये। पटना के बाईपास इलाके में देर शाम पुलिस और अपराधियों के बीच हुई मुठभेड़ में पुलिस के जवान मुकेश सिंह शहीद। केंद्र सरकार उज्ज्वला योजना के तहत गैस कनेक्शन पाने वाले गरीबों को अब बड़े सिलेंडर की जगह छोटे सिलेंडर का विकल्प देगी। प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा 8 दिसंबर से होगी शुरू। और राज्य के अधिकांश इलाकों में आज से बढ़ेगी ठंड, तापमान में 1 डिग्री सेल्सियस तक की कमी आने की संभावना। राजधानी पटना के बाईपास इलाके में कल देर शाम पुलिस और अपराधियों के बीच हुई मुठभेड़ में पुलिस के जवान मुकेश सिंह शहीद हो गए। मुकेश पटना पुलिस की विशेष सेल में पदस्थापित थे। पुलिस सूत्रों के अनुसार बाईपास इलाके में एक कुख्यात अपराधी और उसका गिरोह किसी घटना को अंजाम देने के इरादे से आया था, जिसकी सूचना मिलने पर पुलिस ने घेराबंदी की। पुलिस के पहुंचने की भनक लगते ही अपराधियों ने गोलीबारी शुरू कर दी। इस दौरान मुकेश सिंह को गोली लगी। उन्हें तत्काल अस्पताल ले जाया गया, जहां उनकी मौत हो गई। अपराधियों को पकड़ने के लिए छापेमारी जारी है। वरीय पुलिस अधीक्षक मनु महाराज ने कहा कि अपराधियों को किसी भी कीमत पर बख्शा नहीं जाएगा। उन्होंने कहा कि शहीद मुकेश ने गोली लगने के बावजूद अपराधियों को पकड़े रखा था, जिसके कारण एक अपराधी पकड़ा गया। सेंट्रल रेंज के डीआईजी राजेश कुमार ने कहा कि शहीद जवान को वीरता पुरस्कार के लिए प्रस्ताव भेजा जाएगा। केंद्र सरकार उज्ज्वला योजना के तहत गैस कनेक्शन पाने वाले गरीबों को अब बड़े सिलेंडर की जगह छोटे सिलेंडर का विकल्प देगी। माना जा रहा है कि बड़े सिलेंडर की कीमत अधिक होने के कारण बहुत सारे गरीब परिवार इसे दोबारा भरवाने से बच रहे हैं, जबकि छोटे सिलेंडर को कम पैसे में आसानी से भरवाया जा सकता है। केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कहा है कि देश में आम जनता को बीमा कवरेज देने का कार्यक्रम बड़े स्तर पर शुरू करने के बाद अब केंद्र सरकार हर भारतीय का बीमा कराने का प्रयास शुरू कर रही है। इसके लिए सरकार की तरफ से नए कदम उठाए जाएंगे। भुवनेश्वर में आयोजित एक कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री की आयुष्मान भारत योजना इस दिशा में एक बड़ा कदम है, जो 50 करोड़ भारतीय को स्वास्थ्य बीमा कवरेज देने का काम कर रही है। उन्होंने कहा कि लोगों को बीमा कवरेज को बढ़ाने के लिए लगातार प्रयास किया जाएगा। वित्त मंत्रालय ने एक बयान जारी कर बताया है कि जीएसटी रिफंड के 93.77% मामलों को निपटा दिया गया है। बकाया दावों का भी जल्द ही निपटान कर दिया जाएगा। मंत्रालय की ओर से कहा गया है कि सीबीआईसी और राज्य सरकारों ने जीएसटी के लगभग 91,149 करोड़ रुपए रिफंड कर दिए हैं। इसके लिए 97,202 करोड़ रिफंड के दावे प्राप्त हुए थे।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने वरीय अफसरों को निकम्मे और भ्रष्ट पुलिसकर्मियों को बाहर करने का आदेश दिया है। उन्होंने कहा कि बहाली से लेकर प्रशिक्षण तक सब सुविधाएं देने के बाद भी यदि पुलिस मुस्तैदी से काम नहीं करती है तो ऐसे लोगों को हटाया जाएगा। मुजफ्फरपुर बालिका गृह कांड मामले में सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर नगर निगम ने मुख्य आरोपी ब्रजेश ठाकुर के बालिका गृह भवन को तोड़ने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। इसके तहत नगर निगम ने बिल्डिंग बायलॉज के विपरीत बने साहू रोड स्थित बालिका गृह भवन को खाली कराने के लिए जिलाधिकारी को पत्र लिखा है। गौरतलब है कि सुप्रीम कोर्ट ने 10 दिसंबर तक बालिका गृह भवन को तोड़ने का आदेश दिया है। राज्य सरकार ने राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन के तहत चालू वित्तीय वर्ष में धान, गेहूं और दलहन सहित अन्य फसलों के उत्पादन के लिए 100 करोड़ रुपए से अधिक की योजना की मंजूरी दे दी है। कृषि मंत्री प्रेम कुमार ने बताया कि योजना के तहत धान की उत्पादकता बढ़ाने के लिए 15 जबकि गेहूं के लिए 10 जिले चयनित किए गए हैं। वहीं दलहन का उत्पादन बढ़ाने के लिए 11 चयनित जिलों में योजना चलाई जाएगी। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी पटना से सुन रहे हैं। प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा 8 दिसंबर से शुरू होगी। 18.5 लाख से अधिक परीक्षार्थी 571 केंद्रों पर परीक्षा में शामिल होंगे। परीक्षा की तैयारी पूरी हो गई है। केंद्र के अंदर जूता, मोजा या घड़ी पहनकर जाने की मनाही होगी। साथ ही पेन, पेंसिल और आभूषण लेकर भी केंद्र में दाखिल नहीं हो सकेंगे। राज्य के मुख्य सचिव दीपक कुमार ने सभी जिलाधिकारियों को धान की खरीद में तेजी लाने का निर्देश दिया है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए राज्य में धान खरीद की समीक्षा करते हुए उन्होंने यह निर्देश दिया। प्रदेश में अब तक सीतामढ़ी और किशनगंज में ही धान की खरीद शुरू हो पाई है। प्रदेश में 14 दिसंबर से प्लास्टिक पर पूरी तरह से पाबंदी लगाने से पहले इसका सख्ती से अनुपालन कराने के लिए सभी जिलों में टास्क फोर्स और छापेमारी दस्ते का गठन किया जाएगा। नगर विकास विभाग के प्रधान सचिव चैतन्य प्रसाद ने सभी जिलाधिकारियों को पत्र लिखकर 10 दिसंबर तक टास्क फोर्स का गठन करने को कहा है। प्रेसिडेंशियल डिबेट के साथ ही पटना विश्वविद्यालय के छात्र संघ का चुनाव प्रचार कल समाप्त हो गया। मतदान कल यानी बुधवार को होगा। कल सुबह 8 बजे से दोपहर 2 बजे तक वोट डाले जाएंगे। 4 बजे से मतगणना होगी और देर रात परिणाम घोषित कर दिए जाएंगे। इस बीच पटना विश्वविद्यालय छात्र संघ चुनाव को लेकर छात्र संगठनों के बीच तनाव बढ़ता जा रहा है। कल देर शाम विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर रासबिहारी सिंह से मिलकर बाहर निकले जदयू के उपाध्यक्ष प्रशांत किशोर की गाड़ी पर पथराव किया गया। इस मामले में एबीवीपी के करीब 2 दर्जन कार्यकर्ताओं को हिरासत में ले लिया गया, जिन्हें देर रात छोड़ दिया गया। इस बीच भाजपा युवा मोर्चा ने एबीवीपी के उम्मीदवारों को कथित रूप से परेशान करने को लेकर देर रात राज्यपाल लालजी टंडन को ज्ञापन सौंपकर निष्पक्ष चुनाव कराने की मांग की।
अन्य छात्र संगठनों ने भी जदयू नेता के छात्र संघ चुनाव में हस्तक्षेप का विरोध किया है। इधर राज्यपाल लालजी टंडन ने पटना विश्वविद्यालय के कुलपति से इन शिकायतों के मद्देनजर विस्तृत रिपोर्ट मांगी है। मौसम विभाग के अनुसार आज राजधानी पटना समेत राज्य के अधिकांश इलाकों के तापमान में 1 डिग्री सेल्सियस तक की कमी आने की संभावना है। हवा में नमी के कारण ठंड में वृद्धि होगी। 7 दिसंबर से तापमान में और तेजी से गिरावट आएगी। सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय की ओर से आज पटना के पाटलिपुत्र मैदान में रोजगार मेला शुरू हो रहा है। केंद्रीय सूचना और प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद मेले का उद्घाटन करेंगे। मेले में ऊर्जा क्षेत्र, खुदरा क्षेत्र, दूरसंचार, वित्त और सूचना प्रौद्योगिकी से जुड़ी कई कंपनियां भाग ले रही हैं। पटना में खेली जा रही अखिल भारतीय टेनिस प्रतियोगिता में बिहार की प्रियम कुमारी ने ओडिशा की अनन्या को 2-6, 6-1 और 6-4 से हराकर दूसरे दौर में जगह बना ली है। CK Naidu trophy under 23 cricket के मणिपुर के खिलाफ होने वाले मुकाबले के लिए बिहार टीम की घोषणा कर दी गई है। मोकामा के मरांची में 11 से 13 दिसंबर तक बिहार राज्य गोल्ड कप कबड्डी चैंपियनशिप का आयोजन किया जाएगा। आरा में खेली जा रहे इंटर यूनिवर्सिटी हैंडबॉल टूर्नामेंट में वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय आरा, एलएन मिथिला विश्वविद्यालय दरभंगा और मगध विश्वविद्यालय बोधगया की टीमें राष्ट्रीय प्रतियोगिता के लिए क्वालीफाई कर गई हैं। हावड़ा मोकामा पैसेंजर ट्रेन 13 से 16 दिसंबर तक रद्द रहेगी। हावड़ा मंडल में बेंडेल और शक्तिनगर रेलखंड पर तीसरी रेल लाइन का निर्माण कार्य चल रहा है, जिसके कारण 3 से 17 दिसंबर के बीच 16 जोड़ी ट्रेनों का मार्ग परिवर्तित करके चलाया जा रहा है। वैशाली और गया जिले में से पुलिस ने पिछले 24 घंटे में 535 कार्टन विदेशी शराब बरामद कर 5 लोगों को गिरफ्तार किया है। समस्तीपुर, सीतामढ़ी, रोहतास और बक्सर जिले से अपराधियों ने 7,80,000 रुपए लूट लिए। और अब पटना से प्रकाशित प्रमुख समाचार पत्रों की सुर्खियां। आज के सभी समाचार पत्रों ने अलग अलग खबर को अपनी सुर्खी बनाया है। हिंदुस्तान लिखता है, सूबे में 5% महंगी बिजली का प्रस्ताव। दैनिक जागरण ने लिखा है, बाईपास पर बदमाशों से मोर्चा लेने में सिपाही मुकेश शहीद। दैनिक भास्कर का शीर्षक है, बिना माल खरीदे ही फर्जी ई-वे बिल बनाकर मुफ्त में उठा लिए 20 करोड़। प्रभात खबर की सुर्खी है, बिहार बोर्ड टॉपरों को मिले 1-1 लाख और लैपटॉप। और अब अंत में मुख्य समाचार। पटना के बाईपास इलाके में देर शाम पुलिस और अपराधियों के बीच हुई मुठभेड़ में पुलिस के जवान मुकेश सिंह शहीद। केंद्र सरकार उज्ज्वला योजना के तहत गैस कनेक्शन पाने वाले गरीबों को अब बड़े सिलेंडर की जगह छोटे सिलेंडर का विकल्प देगी। प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा 8 दिसंबर से होगी शुरू। और राज्य के अधिकांश इलाकों में आज से बढ़ेगी ठंड, तापमान में 1 डिग्री सेल्सियस तक की कमी आने की संभावना। इसके साथ ही आकाशवाणी पटना से प्रसारित प्रादेशिक समाचार का ये अंक समाप्त हुआ।
नमस्कार, आकाशवाणी से प्रस्तुत है समाचार प्रभात।
राजस्थान और तेलंगाना विधानसभा चुनाव का प्रचार चरम पर, मतदान शुक्रवार को। जम्मू कश्मीर में पंचायत चुनाव के सातवें चरण का मतदान शुरू। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बुलंदशहर में स्थिति की समीक्षा की। मृतक पुलिस निरीक्षक के परिवार को 50 लाख रुपए की अनुग्रह राशि देने की घोषणा। आज नौसेना दिवस मनाया जा रहा है। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज अबू धाबी में आज भारत यूएई संयुक्त आयोग की बैठक की सह अध्यक्षता करेंगी। और पुरुष हॉकी विश्व कप में आज इंग्लैंड का मुकाबला ऑस्ट्रेलिया से और आयरलैंड का सामना चीन से होगा। समाचार प्रभात के साथ मैं प्रियंका अरोड़ा। राजस्थान और तेलंगाना विधानसभा चुनाव के प्रचार में केवल 2 दिन बचे हैं, इसलिए प्रचार चरम पर पहुंच गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज राजस्थान में जयपुर, हनुमानगढ़ और सीकर में चुनाव रैलियों को संबोधित करेंगे। भारतीय जनता पार्टी अध्यक्ष अमित शाह और पार्टी के वरिष्ठ नेता राजनाथ सिंह, नितिन गडकरी, स्मृति ईरानी, राज्यवर्धन राठौड़, योगी आदित्यनाथ और मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे राज्य में व्यापक चुनाव प्रचार कर रहे हैं। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता अशोक गहलोत, सचिन पायलट, अहमद पटेल और ज्योतिरादित्य सिंधिया प्रचार में जुटे हैं। उधर तेलंगाना से हमारे संवाददाता ने खबर दी है कि राज्य में प्रचार जोरों पर है। दोनों राज्यों में 7 दिसंबर को वोट डाले जाएंगे। राजस्थान और तेलंगाना में भी वोटों की गिनती मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और मिजोरम के साथ 11 दिसंबर को होगी। केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि भारत की गिनती जल्द ही विश्व के 3 शीर्ष देशों में की जाने लगेगी। उन्होंने कहा कि देश की अर्थव्यवस्था में वृद्धि तेज गति से हो रही है। राजस्थान के झालरापाटन में चुनाव रैली में श्री सिंह ने कहा कि पूरे विश्व का मानना है कि वह दिन दूर नहीं जब भारत विश्व के 3 शीर्ष देशों अमरीका, रूस और चीन में से किसी की जगह ले लेगा। गृहमंत्री ने कहा कि वर्ष 2014 में भारत विश्व के 10 शीर्ष देशों में 9वें स्थान पर था। उन्होंने कहा कि आंकड़ों से पता चलता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भाजपा सरकार के सत्ता में आने के बाद भारत की अर्थव्यवस्था में तेज गति से वृद्धि हो रही है। मिजोरम में तुईचांग निर्वाचन क्षेत्र के अजासोरा मतदान केंद्र पर आज फिर वोट डाले जा रहे हैं। अधिकारियों ने बताया कि 28 नवंबर को विधानसभा चुनाव के दिन ईवीएम में खराबी के कारण सैकड़ों मतदाता वोट नहीं डाल पाए थे। जम्मू कश्मीर में पंचायत चुनाव के सातवें चरण के लिए मतदान शुरू हो गया है, जो दोपहर 2 बजे तक चलेगा। हमारे संवाददाता ने खबर दी है कि सभी चुनाव क्षेत्रों में सुरक्षा के कड़े प्रबंध किए गए हैं।
पंचायती चुनाव के सातवें चरण में 4,75,865 मतदाता सरपंच निर्वाचन हलकों और 3,45,880 मतदाता पंच निर्वाचन हलकों के लिए अपने मत अधिकार का इस्तेमाल आज कर सकेंगे। इस चरण में जम्मू और कश्मीर संभाग के 15 जिलों के 30 ब्लॉकों में मतदान होगा। 800 पोलिंग स्टेशनों को अति संवेदनशील घोषित करा दिए गए, जिसमें 428 कश्मीर घाटी में और 464 जम्मू संभाग में है। साफ सुथरे चुनाव सुनिश्चित कराने के लिए उच्च सरकारी अधिकारियों को परीक्षक नियुक्त किया गया है। आकाशवाणी समाचार के लिए जम्मू से RK Raina.
Assam में पंचायत चुनाव के पहले चरण के लिए प्रचार कल शाम समाप्त हो गया। पहले चरण में राज्य के 16 जिलों की 251 जिला परिषदों के सभी स्तर के सदस्यों और पार्षदों के चुनाव के लिए कल वोट डाले जाएंगे। पहले चरण के मतदान के लिए सभी राजनीतिक दलों ने जोरदार तरीके से प्रचार किया। दूसरे चरण के लिए 9 दिसंबर को वोट डाले जाएंगे। वोटों की गिनती 12 दिसंबर को होगी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बुलंदशहर जिले के स्याना इलाके में कल ग्रामीणों के हमले में मारे गए पुलिस निरीक्षक सुबोध कुमार सिंह के परिवार को 50 लाख रुपए की अनुग्रह राशि देने की घोषणा की है। खुफिया विभाग के अपर महानिदेशक को 48 घंटों में रिपोर्ट दाखिल करने का निर्देश देते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि रिपोर्ट मिलने के बाद घटना के जिम्मेदार लोगों पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। एक रिपोर्ट।
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कल देर रात बुलंदशहर की स्थिति की समीक्षा की। मुख्यमंत्री ने घोषणा की कि 40 लाख रुपए मृत पुलिस निरीक्षक की पत्नी को, जबकि 10 लाख रुपए उसके माता पिता को दिए जाएंगे। राज्य सरकार परिवार को विशेष पेंशन देने के अलावा एक व्यक्ति को सरकारी नौकरी भी देगी। बुलंदशहर घटना की जांच के लिए मेरठ परिक्षेत्र के पुलिस महानिरीक्षक की निगरानी में एक विशेष जांच दल पहले ही गठित किया जा चुका है। इस बीच स्याना में हालात काबू में है और इलाके में बड़ी संख्या में पुलिस बल तैनात किए गए हैं। सुशील चंद्र तिवारी, आकाशवाणी समाचार, लखनऊ।
आज नौसेना दिवस है। ये दिन 1971 में पाकिस्तान के साथ युद्ध के दौरान नौसेना की भूमिका के सम्मान में मनाया जाता है। इस युद्ध में भारतीय युद्धपोतों ने कराची बंदरगाह पर हमला कर पश्चिमी तट पर पाकिस्तान की कार्रवाई को निशाना बनाया था। शांतिकाल में देश की समुद्री सीमा को सुरक्षित रखने और मानवीय सहायता अभियानों में नौसेना की भूमिका को उजागर करने के लिए भी ये दिवस मनाया जाता है। नौसेना प्रमुख एडमिरल सुनील लांबा ने कल कहा कि नौसेना भारतीय समुद्री क्षेत्र को महत्वपूर्ण सुरक्षा प्रदान करती है।
There are challenges in the Indian Ocean region.
Hind महासागर क्षेत्र में कई चुनौतियां हैं।
It is a very important ocean which links the East and the West.
यह बहुत ही महत्वपूर्ण क्षेत्र है जो पूर्व और पश्चिम को जोड़ता है।
At any given time, there are almost over 100 multinational ships deployed in the northern side of the Indian Ocean.
महासागर के उत्तरी भागों में सैकड़ों बहुराष्ट्रीय जलपोत तैनात रहते हैं। Hind महासागर क्षेत्र को सुरक्षा उपलब्ध कराना और वैश्विक व्यापार की सुरक्षा हमारी जिम्मेदारी है।
We are the largest maritime port in Indian Ocean. The sea lines of communication and the global commons Indian Ocean.
राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने नौसेना दिवस के अवसर पर शुभकामनाएं दी हैं। श्री कोविंद ने कहा कि देश की समुद्री सीमाओं की रक्षा, व्यापार मार्गों की सुरक्षा और मानवीय आपदाओं के समय सहायता उपलब्ध कराने में महिला और पुरुष नौसैनिकों की प्रतिबद्धता पर राष्ट्र को गर्व है। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज का आज अबू धाबी में व्यस्त कार्यक्रम है। वे कल रात अबू धाबी पहुंची। हमारी संवाददाता ने खबर दी है कि दोनों देशों के बीच लगभग 50 अरब अमरीकी डॉलर का व्यापार होता है और वे एक दूसरे के लिए सबसे बड़े व्यापारिक भागीदार हैं।
विदेश मंत्री सुषमा स्वराज आर्थिक और तकनीकी सहयोग के लिए भारत तथा संयुक्त अरब अमीरात के संयुक्त आयोग के 12वें सत्र की बैठक की सह अध्यक्षता के अलावा महात्मा गांधी और जायद डिजिटल संग्रहालय का आज उद्घाटन करेंगी। गांधी जी की 150वीं जयंती तथा आधुनिक संयुक्त अरब अमीरात की स्थापना करने वाले शेख जायद की 100वीं जयंती के उपलक्ष्य में इस विशेष संग्रहालय का निर्माण किया गया है। यहाँ बसे प्रवासी भारतीयों से भी श्रीमती सुषमा स्वराज के आज मिलने का कार्यक्रम है। एक ट्वीट में राजदूत नवदीप सूरी ने कहा कि विदेश मंत्री की यात्रा दोनों देशों के व्यापक साझेदारी को और मजबूत करेगी। कंचन प्रसाद, आकाशवाणी समाचार, अबू धाबी।
रक्षा मंत्री निर्मला सीतारामन ने कहा है कि भारत रक्षा क्षेत्र में अमरीका को महत्वपूर्ण भागीदार मानता है। अमरीकी रक्षा मंत्री जेम्स मैटिस के साथ पेंटागन में द्विपक्षीय बातचीत शुरू होने से पहले उन्होंने कहा कि वे नई अमरीकी राष्ट्रीय सुरक्षा नीति में भारत और अमरीका के बीच रक्षा संबंध को दिए गए महत्व से उत्साहित हैं। रक्षा मंत्री अमरीका की 5 दिन की सरकारी यात्रा पर हैं। श्रीलंका में एक अपीलीय अदालत ने महिंदा राजपक्षे और उनके मंत्रिमंडल को काम करने से रोक दिया है। इससे श्रीलंका में राजनीतिक संकट और गहरा हो गया है। इस बीच राष्ट्रपति मैत्रीपाल सिरिसेना ने रानिल विक्रमसिंघे को दोबारा प्रधानमंत्री नियुक्त करने से इनकार कर दिया है। प्रधानमंत्री राजपक्षे पिछले महीने संसद में अविश्वास प्रस्ताव हार गए थे। इसके बाद विक्रमसिंघे के समर्थक सांसदों ने श्री राजपक्षे के पद पर बने रहने को अदालत में चुनौती दी थी। इन याचिकाओं पर अदालत का अंतरिम आदेश कल शाम आया। श्री राजपक्षे ने प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कहा कि वे अदालत के फैसले से सहमत नहीं हैं और आज इस संबंध में सुप्रीम कोर्ट में अपील दाखिल करेंगे। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट केवल संवैधानिक प्रावधानों पर व्यवस्था देने के लिए अधिकृत है। ईरान के मिसाइल प्रक्षेपण मुद्दे पर आज संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की बैठक होगी। ये बैठक फ्रांस और ब्रिटेन के अनुरोध पर हो रही है। दोनों देशों ने ईरान पर पिछले हफ्ते मध्यम दूरी की मिसाइल का परीक्षण करने का आरोप लगाया था। अमरीका ने कहा है कि ईरान द्वारा शनिवार को मिसाइल का प्रक्षेपण संयुक्त राष्ट्र के प्रस्ताव का उल्लंघन है।
उत्तर प्रदेश के आगरा में अंतर्राष्ट्रीय वन्य जीव सम्मेलन में 11 देशों के 80 से ज्यादा प्रतिनिधि भाग ले रहे हैं। 4 दिन के सम्मेलन का उद्देश्य चिड़ियाघरों, अभयारण्यों और बचाव केंद्रों में भालुओं और अन्य वन्यजीवों के कल्याण से जुड़ी सिद्धांतों की जानकारी साझा करना है। पूर्वोत्तर के लिए नीति मंच की दूसरी बैठक आज गुवाहाटी में होगी। नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार बैठक की सह अध्यक्षता करेंगे और पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह इसकी सह अध्यक्षता करेंगे। पूर्वोत्तर क्षेत्र के विकास की स्थिति की समय समय पर समीक्षा के उद्देश्य से इस नीति मंच का गठन इसी वर्ष किया गया था। पूर्वोत्तर क्षेत्र के नीति मंच को देश के पूर्वोत्तर क्षेत्र में समावेशी, सतत और तेज आर्थिक वृद्धि के रास्ते में आने वाली बाधाओं की पहचान कर समुचित उपायों की सिफारिश करने की जिम्मेदारी दी गई है। केंद्र और एशियाई विकास बैंक ने उड़ीसा में कौशल विकास की स्थिति में सुधार के लिए 8.5 करोड़ डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। इससे भुवनेश्वर में उन्नत कौशल प्रशिक्षण केंद्र और विश्व कौशल केंद्र स्थापित किया जाएगा। वित्त मंत्रालय में अपर सचिव समीर कुमार खरे और एशियाई विकास बैंक के भारत मिशन में निदेशक केनिची योकोयामा ने कल नई दिल्ली में उड़ीसा कौशल विकास परियोजना समझौते पर हस्ताक्षर किए। महाराष्ट्र सरकार सूचना अधिकार अधिनियम के तहत नागरिकों को जिला स्तर और स्थानीय निकायों के कार्यालयों में प्रत्येक सोमवार को 2 घंटे के लिए सरकारी अभिलेखों का निरीक्षण करने की अनुमति देगी। उड़ीसा के भुवनेश्वर में पुरुष हॉकी विश्व कप में आज शाम 5 बजे इंग्लैंड का सामना ऑस्ट्रेलिया और आयरलैंड का मुकाबला शाम 7 बजे चीन से होगा। कल अर्जेंटीना ने न्यूजीलैंड को 3-0 से हरा दिया, जबकि स्पेन और फ्रांस के बीच मैच ड्रॉ रहा। ये समाचार हमारी वेबसाइट newsonair.nic.in पर भी उपलब्ध हैं। और अब आज के समाचार पत्रों की सुर्खियों के साथ हैं फरहत नाज।
धन्यवाद प्रियंका। जलवायु परिवर्तन पर पोलैंड में संयुक्त राष्ट्र के सम्मेलन पर अखबारों की नजर है। बकौल हिंदुस्तान, भारत 2030 तक नवीन ऊर्जा उत्पादन 40% करने का लक्ष्य अगले साल हासिल कर सकता है। पत्र ने एक अमरीकी संस्थान के हवाले से लिखा है, भारत पेरिस जलवायु समझौते में किया वायदा 10 साल पहले पूरा करेगा। दैनिक भास्कर की खबर है, बेल्जियम में 65,000 लोगों ने जलवायु परिवर्तन मार्च निकाला। मकसद पोलैंड में 200 देशों के सम्मेलन में धरती को बचाने के लिए दबाव बनाना है। बुलंदशहर हिंसा में इंस्पेक्टर सहित 2 लोगों की जान जाने को जनसत्ता सहित सभी अखबारों ने प्रमुखता दी है। राजस्थान और तेलंगाना विधानसभा चुनाव प्रचार में विभिन्न दलों के आरोप प्रत्यारोप पंजाब केसरी सहित कई अखबारों में है। दैनिक भास्कर लिखता है, लोकसभा चुनाव के साथ हो सकते हैं जम्मू कश्मीर, आंध्र, उड़ीसा, अरुणाचल और सिक्किम के चुनाव।
7 वर्ष में आयकर में इस बार सबसे तेज वृद्धि। राष्ट्र सहारा ने केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड की रिपोर्ट के हवाले से लिखा है, नोटबंदी का इसमें बड़ा योगदान। समुद्र में बढ़ेगी ताकत, नौसेना में शामिल होंगे 56 जंगी जहाज और 6 पनडुब्बियां। आज नौसेना दिवस पर नौसेना प्रमुख के बयान को अमर उजाला सहित ज्यादातर अखबारों ने अहमियत दी है। इकोनॉमिक टाइम्स ने बताया है, नौसेना ने 5 गश्ती जहाजों की सप्लाई नहीं करने पर रिलायंस नेवल और इंजीनियरिंग लिमिटेड की 100 करोड़ की बैंक गारंटी भुनाई। भुवनेश्वर में जारी विश्व कप हॉकी के बीच दैनिक जागरण की एक खबर ध्यान खींचती है। झारखंड में मानव तस्करी पर प्रहार में हॉकी बनी हथियार। ग्रामीण इलाकों की लड़कियों को खेल के साथ किया जा रहा है जागरूक। माओवाद प्रभावित जिले की है ज्यादातर लड़कियां। अमेरिका की बेलोर यूनिवर्सिटी 8 घंटे सोने वाले बच्चों को दे रही एक्स्ट्रा मार्क्स। दैनिक भास्कर ने लिखा है, परीक्षाओं और मार्क्स के तनाव से बच्चों की नींद पर पड़ने वाले असर को कम करने के लिए उठाया गया कदम।
और अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। राजस्थान और तेलंगाना विधानसभा चुनाव का प्रचार चरम पर है, मतदान शुक्रवार को होगा। जम्मू कश्मीर में पंचायत चुनाव के 7वें चरण के लिए वोट डाले जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बुलंदशहर में स्थिति की समीक्षा की और मृतक पुलिस निरीक्षक के परिवार को 50 लाख रुपए की अनुग्रह राशि देने की घोषणा की है। आज नौसेना दिवस मनाया जा रहा है। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज अबू धाबी में आज भारत यूएई संयुक्त आयोग की बैठक की सह अध्यक्षता करेंगी। और पुरुष हॉकी विश्व कप में आज इंग्लैंड का मुकाबला ऑस्ट्रेलिया से और आयरलैंड का सामना चीन से होगा। इसके साथ ही समाचार प्रभात का ये अंक समाप्त हुआ। नमस्कार।